Emailmarketingcourse के इस वीडियो में आज आप सीखेंगे कैसे आप brevo अकाउंट के अंदर कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकल सीखोगे दोस्तों। एंड तक इस वीडियो को देखिएगा और इंप्लीमेंट कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ emailmarketing का पूरा कोर्स आपको पसंद आ रहा होगा। इसके अंदर ऑटोमेशन वगैरह सब कुछ आप सीख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोस और कोर्सेज मिस ना हो। एक और इंपॉर्टेंट अपडेट, marketingfundas आप लोगों के लिए एक ऐसा प्रोग्राम लेकर आया है जिसके अंदर हाई पेइंग स्किल्स आप सीख सकते हैं विद सर्टिफिकेशंस। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लर्निंग और अर्निंग एक साथ कर सकते हो इसके थ्रू। तो उससे पहले चलते हैं और सीखते हैं। Digital marketing services training consultancy के लिए दिए हुए नंबर पे Call कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं।
सो गाइस welcome back. जैसा कि आप जानते हैं हमने पिछली वीडियो में brevo के अंदर अकाउंट क्रिएट किया और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम brevo अकाउंट के अंदर हमारे कॉन्टैक्ट्स को ऐड करने वाले हैं। ठीक है, जो भी हमारे पास एग्जिस्टिंग कॉन्टैक्ट हैं हम उन्हें हमारे brevo के अंदर ऐड करेंगे सो that कि हम अपनी emailmarketing की जो आगे का प्रोसेस, प्रोसेस है उसे स्टार्ट कर पाएँ, राइट। तो चलते हैं डायरेक्टली हमारे brevo अकाउंट में और ऐड करते हैं कुछ नए कॉन्टैक्ट्स। सो गाइस, जैसे ही हमारा brevo अकाउंट लॉगिन होता है वो कुछ इस तरीके से हमें इंटरफेस दिखता है। अभी हम होम पर हैं, ठीक है, मैं इसे हटा देता हूँ। हाँ, तो अभी हम होम पर हैं और इस तरीके से आपको कुछ इंटरफेस दिखेगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको टूर के लिए कह रहा है, अगर आप चाहें तो इसे हटा भी सकते हैं, ठीक है। और अगर थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको ये दिखेगा getting started with marketing. So जो पहला हमारा टास्क था कि कंप्लीट योर प्रोफाइल फॉर्म, वो हो चुका है। हमने अपना जो प्रोफाइल है वो क्रिएट कर लिया था प्रॉपरली। सेकंड जो हमारा टास्क दिखा रहा है वो है add your first contacts. So अगर हम यहाँ पे क्लिक करें तो भी हमें कॉन्टैक्ट्स ऐड करने का ऑप्शन खुलेगा। अगर हम इधर डायरेक्टली जाए कॉन्टैक्ट्स ऑप्शन पर तो जो हमें normal manually add contacts add करने के ऑप्शन दिखते हैं वो दिखेंगे, as you can see here. और सबसे पहला जो कॉन्टैक्ट दिख रहा है वो हम खुद हैं, क्योंकि हमने इसी आईडी के साथ हमारा अकाउंट क्रिएट किया था। सो हम ही अपने सब, सबसे पहले सब्सक्राइबर कहलाते हैं, ठीक है। नाउ अगर मैं होम पर जाऊं, ठीक है, मैं आपको यहाँ से भी दिखा देता हूँ। अगर हम ये लोड ले रहा है थोड़ा सा, हाँ, अगर मैं होम पर आके यहाँ पे क्लिक करूँ, ठीक है, तो ये भी ऑब्वियसली हमको कॉन्टैक्ट ऐड करने के ही ऑप्शन देगा। तो इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और जब आप कॉन्टैक्ट्स के ऊपर ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे तो भी आपके सामने कुछ इसी तरीके से ऑप्शन ओपन होगा। नाउ यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, या तो आप फाइल अपलोड कर दें जो हो सकती है C S V, Excel, या फिर टेक्स्ट फॉर्मेट में। अदरवाइज आप मैनुअली अगर चाहें कॉपी एंड पेस्ट करना तो भी आप कर सकते हैं। Which means अगर आपके पास डेटा है और आप चाहते हैं कि मैनुअली मैं उसे कॉपी पेस्ट करूं यहाँ पे, तो आप वो भी कर सकते हैं। मैं जस्ट आपको शो दिखा देता हूँ किस तरीके से आप कर सकते हैं। आपने उस ऑप्शन पे क्लिक करा, आपके सामने ये इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप हेडिंग डाल सकते हैं सबसे पहले कि मैं क्या-क्या चीज़ें डालूंगा। एग्जाम्पल में आपको दिख ही रहा है, email comma first name comma phone number, then comma creation date, then comma gender, ठीक है। Then उसी के नीचे आप उसी फॉर्मेट में आप हर पर्सन का डेटा डालते चले जा सकते हैं। याद रखिएगा एक लाइन में एक ही डेटा आएगा, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपका डेटा खत्म हो then उसके बाद ही आप दूसरा डेटा भी स्टार्ट कर दें, नहीं, एक लाइन में एक ही डेटा आएगा। जो सबसे पहली लाइन होगी उसमें हेडिंग आएगा जिसमें आप ये सारी चीज़ें मेंशन करेंगे कैपिटल में। Then नीचे से आप जो सेकेंड लाइन है वहाँ से आप इस तरीके से जो डेटा है वो फीड करने लग जाएंगे। Let me show you. जैसे मैंने ईमेल डाला, ठीक है, ईमेल डाला, नेम डाला, ठीक है, let me add email, full capital में करते हैं, email, first name, as you can see the example, right? So हाँ, ईमेल, फर्स्ट नेम, उसके बाद आपकी मर्जी आप क्या-क्या चीज़ें डेटा के अंदर डालना चाहते हैं, ठीक है। आप चाहते हैं बर्थ डेट ऐड करना तो वो डाल सकते हैं, बर्थडे, then gender, तो ये आपके ऊपर है, वो जस्ट आपको एग्जाम्पल दिखाया गया था, बट जो आप डेटा के अंदर ऐड करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें आप डाल सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो लास्ट नेम भी डाल सकते हैं, फर्स्ट नेम के बाद ही आप लास्ट नेम भी डाल सकते हैं यहाँ पे, लास्ट नेम, राइट, इस तरीके से। नाउ इसके नीचे अगर आप डमी डेटा डालेंगे तो डालेंगे आप, जैसे हम डालते हैं, उप्स, ना, सबसे पहले हमें ईमेल डालना है, राइट, तो हम डाल रहे हैं Naman at the rate Gmail dot com, ठीक है। ये हमने ईमेल डाला, कॉमा डाला, फर्स्ट नेम नमन, ठीक है, लास्ट नेम हमने लेट से डाल दिया ठाकुर, राइट, ये हमने डाल दिया। Then जो बर्थ डेट है, बर्थ डेट भी डाल देते हैं हम, बर्थ डेट डाल देते हैं twenty zero six nineteen ninety five, ठीक है। जेंडर हमने डाल दिया मेल। इस तरीके से हम डेटा एक एक करके ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और जब आप चेक the data पे क्लिक करेंगे तो ये आपको चेक करने को देगा एंड इस तरीके से आपके सामने ये डेटा अपीयर हो जाएगा, right. As you can see here, import your data. ये जो पहली चीज़ है वो जो हेडिंग्स है आपके, और जो सेकंड है वो डेटा है, ईमेल है, first name, last name, birth date, then gender, और जो फील्ड सिक्स है वो खाली है। अगर आप कंफर्म करेंगे अब आप उस डेटा को मैप कर सकते हैं कि कौन सी चीज़ को क्या मतलब कौन सी प्रॉपर्टी को कौन सा कॉन्टैक्ट एट्रीब्यूट देना है, राइट। तो ये हमारे पास फ़ाइल हेडर था, ईमेल हमने जो डाला था, डेटा हमारे पास था जो हमारा ईमेल है। अब इसको आप क्या एट्रीब्यूट देना चाहते हो, ऑब्वियसली ईमेल है, ये जो brevo का एआई है वो खुद समझ चुका है, ठीक है, एल्गोरिथम जो है। देन फर्स्ट नेम ये है, ठीक है, फर्स्ट नेम इसने जो एट्रीब्यूट है वो दे दिया। लास्ट नेम ठाकुर, उसने भी लास्ट नेम एट्रीब्यूट दे दिया। बर्थ डेट ये है। अब यहाँ पे ये डू नॉट इम्पोर्ट है, अगर आप चाहें तो इसे इंपोर्ट कर सकते हैं, अगर आप ना, नहीं चाहते तो आप मना मतलब डू नॉट इम्पोर्ट सेलेक्ट करके रहने दे सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है। लेट से मैं चाहता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक, एक नया एट्रीब्यूट क्रिएट कर दूंगा जिस पे मैं लिखूंगा डेट है, ठीक है, मतलब ये जो फॉर्मेट है वो डेट है, और यहाँ पे जो एट्रीब्यूट का नेम दूंगा वो दूंगा मैं बर्थ डे, ठीक है। उप्स, मैंने बर्थ की स्पेलिंग में मिस्टेक कर दिया, B I R T H, right. So इस तरीके से क्रिएट किया। अब मैं बर्थडे भी सेलेक्ट कर सकता हूँ, as you can see here, right. इसी तरीके से जेंडर यहाँ पे अभी डू नॉट इम्पोर्ट है, आप चाहें एक बार आप लिस्ट के अंदर चेक कर लीजिए, नहीं ऐसा कुछ अवेलेबल नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, एक नया एट्रीब्यूट क्रिएट कर सकते हैं और इस डेटा को भी ऐड कर सकते हैं। फिलहाल के लिए हम जेंडर को इंपोर्ट नहीं कर रहे, राइट। तो इतना ही ये चार चीज़ों को कर रहे हैं और हमने किया confirm mapping, confirm your list, इसको सेलेक्ट कर लीजिए, एक सेलेक्ट है, आप जब भी मल्टीपल करेंगे तो मल्टीपल आपके सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, और डन। यहाँ पे कुछ चीज़ें आपसे पूछ रहा है, आई कंफर्म, ठीक है, एंड कंफर्म योर इंपोर्ट। यहाँ कुछ ऑप्शंस और थे आपके पास, आप चाहें तो उन टॉगल्स को भी यूज़ कर सकते थे, बट वो आपको समझना पड़ेगा कि क्या ऑप्शन, मतलब क्या वो आपके लिए ज़रूरी है या नहीं, राइट। तो इस तरीके से हमने एक मैनुअली करके देखा। अब हम एक करेंगे जो शीट है डेटा की मदद से, जो लेट से कि हमारे पास 500 लोगों का डेटा है, ठीक है। अब हम एक एक करके तो उनको डालेंगे नहीं, ऐड नहीं करेंगे। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक एक्सेल शीट क्रिएट करनी पड़ेगी और वो एक्सेल शीट हम यहाँ पे डाल देंगे। तो इंपोर्ट डेटा पे जब हम करेंगे, क्लिक करेंगे इंपोर्ट डेटा पे, तो अगेन सेम तरीके से आपके सामने चीज़ अपेयर हो रही है, राइट। अब इस बार हम इस ऑप्शन को चूज करने वाले हैं, upload a file. Upload a file जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप, आप जो अपनी फाइल है वो अपलोड कर सकते हैं। तो हमने कुछ डेमो डेटा क्रिएट किया है, let me just show you. अगर मैं डाउनलोड्स पे जाऊं, यस ये रहा, तो let it open.
Yes, now as you can see हमने ये कुछ आठ दस लोगों का डेमो डेटा क्रिएट किया यहाँ पे। अगर मैं इसे अनेबल करूँ सो that कि मैं इसे थोड़ा सा बोल्ड कर पाऊँ, अदरवाइज ये तो हेडिंग है ही, बट हाँ मैं थोड़ा सा बोल्ड करना चाहता था इसे बस। तो इस तरीके से मैंने डेमो डेटा क्रिएट किया। आपको एक्स्ट्रा कुछ और फील्ड्स जो है वो ऐड करने हैं वो आप कर सकते हैं, ठीक है। हमने मेनली थ्री ही या फिर तीन फील्ड्स ऐड करें, ठीक है। आप लास्ट नेम का भी फील्ड ऐड करना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं। Then birth date तो है ही, देन जेंडर का कर सकते हैं आप, कॉन्टैक्ट नंबर का कर सकते हैं, mobile number, telephone number, then address का फील्ड क्रिएट करना चाहते हैं वो क्रिएट कर सकते हैं। देन आप इस डेटा को हमारे जो ईमेल मार्केटिंग टूल है उसके अंदर डाल सकते हैं, ठीक है। मैं इसे सेव करता हूँ और इसी फाइल को हम यूज़ करते हैं अब हमारे brevo के अंदर। तो यहाँ पे मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे ड्रॉप किया, यहाँ पे इसने पूरे फाइल को फेच कर लिया, ठीक है। कुछ में बर्थ डेट ऐड है, कुछ में नहीं है, ठीक है। तो हम इसको कंफर्म करते हैं। अब यहाँ पे क्या कह रहा है ये, ये ऑब्वियसली हमको जो एट्रीब्यूट है, कॉन्टैक्ट एट्रीब्यूट है, वो असाइन करने को कह रहा है। तो ईमेल्स ऑलरेडी इसने पहचान लिए, फर्स्ट नेम ऑलरेडी इसने पहचान लिए, देन बर्थडे भी इसने पहचान लिए, ठीक है। और इनका जो फॉर्मेट है ये ईमेल फॉर्मेट है, ये टेक्स्ट फॉर्मेट है और ये डेट फॉर्मेट है, as you can see here, right. So तीनों चीज़ों को इसने वो कर लिया है, रिकॉग्नाइज कर लिया, तो हमें कोई इशू है ही नहीं, हमें कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट कंफर्म मैपिंग पे क्लिक करते हैं। कौन सी लिस्ट में आपको ऐड करना है, अब हमारे पास अभी जो डेटा की लिस्ट है वो एक ही है, ठीक है। योर फर्स्ट लिस्ट जो आपको दिख रहा है उसके अंदर ऑलरेडी टू कॉन्टैक्ट्स है, अभी हम कुछ और ऐड करने वाले हैं, ठीक है। अगर आपको लिस्ट क्रिएट करनी है, जो लेट्स से कि आपको नई लिस्ट क्रिएट करनी है, ठीक है, तो वो भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो हम इसी लिस्ट में अपने साथ जितना भी डेटा है उसको ऐड करना चाहते हैं, तो कंफर्म पे करते हैं। यहाँ पे अगेन I confirm, ठीक है। और इसके बारे में छूट गया था तो इसको भी मैं बता देता हूँ, जो कॉन्टैक्ट्स मैनेजमेंट से रिलेटेड ऑप्शन है। सो पहला तो यही है कि update attributes of the existing contacts. तो लेट्स से कि आप इसमें थोड़े मोड़े जो एट्रीब्यूट्स है, मैं एट्रीब्यूट्स है उसमें आपने चेंजेस किया है, ठीक है। और आप चाहते हैं कि जो एग्जिस्टिंग कॉन्टैक्ट्स है उसमें भी एट्रीब्यूट्स में चेंजेस हो जाए या फिर अपडेट हो जाए इसके हिसाब से, ठीक है। उसके लिए आप इस टॉगल को टर्न ऑन या टर्न ऑफ कर सकते हैं। अगर टर्न ऑन करेंगे तो एक और ऑप्शन आपके सामने अपीयर हो जाएगा कि import empty fields to erase existing attribute data. So अगर आपने इस ऑप्शन को टर्न ऑन किया, ठीक है, तो बेसिकली हुआ क्या, अगर आपकी शीट में, ये जो शीट आपने अपलोड करा है इसमें कोई एम्प्टी फील्ड है, तो वो एम्प्टी फील्ड आपके एग्जिस्टिंग डेटा का जो अवेलेबल डेटा है उसको भी डिलीट कर सकता है, उसको भी खाली कर सकता है। और ये इसलिए है बेसिकली कि लेट से आपने अमन नाम का एक ईमेल, ठीक है, अमन नाम का email, let's say Aman one triple nine at the rate Gmail dot com, ये ईमेल है, ठीक है, आपके डेटा के अंदर ऑलरेडी फीड है, और इस डेटा में भी एक ईमेल है same Aman one triple nine at the rate Gmail dot com, तब ये चीज़ काम करेगी। अगर आप इसको टर्न ऑन कर देंगे और आपके न्यू शीट में अमन जो ईमेल है Aman one triple nine at the rate Gmail dot com के साथ कुछ एम्प्टी फील्ड्स है, तो वो जो एग्जिस्टिंग डेटा होगा उसको भी वो हटा देगी और ये वाला जो एम्प्टी फील्ड्स है वही वहाँ पे जाके अपीयर हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आप इसे टर्न ऑफ कर दें तो बेसिकली कुछ चेंज नहीं होगा, जो एग्जिस्टिंग डेटा के साथ एग्जिस्टिंग एक्स्ट्रा डिटेल्स है, phone number, email, name, sorry phone number, contact address, date of birth, name, वो सारी चीज़ें सेम रहेंगी, ठीक है। तो फिलहाल के लिए हम दोनों इस ऑप्शंस को ऑफ ही रख रहे हैं, हमें कोई चेंजेस या अपडेशन नहीं करनी है। Then block list the imported email contacts. तो बेसिकली अगर आपके, आपको कभी लेट से कि आपके पास ईमेल कॉन्टैक्ट्स है जिन्हें आपको ब्लॉक लिस्ट में डालना है, तब आप इस ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। बेसिकली ये जो आपने डेटा अपलोड करा है अभी, ठीक है, अगर इनको ब्लॉक लिस्ट में डालना है तो आप इस ऑप्शन को टर्न ऑन कर दीजिए और ये पूरा डेटा ब्लॉक लिस्ट में चला जाएगा। उसके बाद जो है block list the imported SMS contacts, तो हमने ऑब्वियसली नंबर तो ऐड नहीं करे फ़ोन नंबर्स, बट आप करना चाहते हैं ब्लॉक लिस्ट में कुछ नंबर्स को डालना चाहते हैं, आपके पास है कुछ डेटा जिन्हें आप ब्लॉक लिस्ट में डालना चाहते हैं, तो पहले आप उन्हें अपलोड कीजिए और इसे ब्लॉक लिस्ट में इसको टॉगल को ऑन कीजिए और कंफर्म कीजिए, तो जितना भी आपका नंबर्स का एसएमएस डेटा है वो ब्लॉक लिस्ट में चला जाएगा। इस तरीके से ये ब्लॉक लिस्ट ऑप्शन वर्क करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें समझ आई होंगी। Now confirm your import पे क्लिक करते हैं एंड जो डेटा है मोस्ट प्रोबेबली हमारा प्रॉपरली फीड हो चुका होगा। As you can see nine and zero existing दिखा रहा है, मतलब जितना भी हमारा डेटा था, नौ लोगों का डेटा था, वो प्रॉपरली इंपोर्ट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे आप सारा देख सकते हैं, नाम है, then email है, फर्स्ट नेम दिखा रहा है बेसिकली, और कुछ के यहाँ पे बर्थ डेट दिखाएगा जिसके हमने ऐड किए हैं, ठीक है। आप चाहते हैं किसी आ, किसी फील्ड को ऐड करना, जैसे कि यहाँ पे बर्थ डेट या फिर डेट ऑफ बर्थ जो फील्ड है वो ऐड नहीं है, तो आप उसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं कॉलम के अंदर आके। यहाँ पे let's say आप ऐड करना चाहते हैं बर्थ डेट को, तो इधर आना पड़ेगा आपको। यहाँ पे ऑप्शन बेसिकली अवेलेबल है आपके यहाँ पे, ठीक है। तो इस चीज़ की तो बाद में बात करेंगे हम, इसमें अभी ज़्यादा नहीं हम घुस रहे हैं। हमारा जो मेन एम था वो था हमारा डेटा ऐड करना, ठीक है। मैं दोबारा कॉन्टैक्ट्स के ऊपर जाता हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पे हमारा जो डेटा है वो प्रॉपरली हमें शो कर रहा है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को इसी स्टेप पे कंप्लीट करते हैं। आई होप आपको चीज़ जो है, जो प्रॉपर वे है डेटा इंपोर्ट करने का या डेटा ऐड करने का, वो समझ आया होगा brevo के अंदर, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। दोस्तों अगर आप डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग या डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज हमसे लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas डॉट कॉम पर आ सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों हमने एक एफिलिएट प्रोग्राम भी स्टार्ट करा है जिसमें आप लर्निंग अर्निंग एक साथ कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके लिए भी आप हमसे जानकारी ले सकते हैं। Thank you for watching marketing fundas.